नवस्कार लोक्तंत देख रहे आप और मैं हूँ आपके साथ नेहा दूबे लोक्तंत में आज हम बात करेंगे नई शिक्षानेती की सरकार ने 34 साल बाद नई शिक्षानेती की गोशना की है नई शिक्षानेती में स्कूल में बच्चों के भविश्य में स्कूल बैग का बोज भी कम होगा इसे स्किल बढ़ेगा और रोजगार के अफसर भी मिलेंगे विकल्प के रूप में स्थानी भाशा भी रहेगी इसके जर्ये भारती भाशाओं को प्रुचसाहित किया जाएग करीब दो लाग सुझाव के बाद नई शिक्षानेती तयार की गई है अब स्कूल के पहले पांच साल में प्री प्राइमरी स्कूल के तीन साल और क्लास एक से दो सहीत फाउंडिशन स्टेज में शामिल होंगे इसके अलावा शिक्षा प्रणाली को लेकर कई तरह के परिव चाहती है कि सुफिस दी लोग शिक्षित हो लेकिन सवाल है कि सिर्फ शिक्षा नीती बदलने से शिक्षा में सुधार हो जाएगा सरकारी स्कूलों के हालात सुधरे बिना ही शिक्षा नीती लागू कर पाना संभव है क्या सरकारी स्कूल नई शिक्षा की योग्य है क्या स तरकारी स्कूलर कोई व्यवस्था सुधारे बीना ये सब हो पाना संभव है ये रिपोर्ट देखिए देश शिक्षा नीती भारत के भविश्य को सब वारने के लिए बनाया गया है ताकि भविश्य का भारत अपने हिसाब से अपना भविश्य सवार सके नए भारत में नई पहचान बना सके चोतिस साल बाज सिक्षा नीती में नए बदलाफ किये गए हैं ताकि सिक्षा में सुधार और बच्चे अपने हिसाब से पर सके बुदवार को इस नई सिक्षा नीती को कैबिनिट ने मन्जूरी दे दी नई सिक्षा नीती में स्कूल के बस्ते प्री प्राइमरी क्लासे से लेकर बोर्ड परिक्षाओं, रिपोर्ट कार्ड, यूजी एड्मिशन के तरीके, एमफिल तक बहुत कुछ बदला है नई नीती की सबसे बड़ी विशेश्टा ये है कि स्कूली सिक्षा, उच्छ सिक्षा के साथ, क्रिसी सिक्षा, कानूनी सिक्षा, चुकित्सा सिक्षा और तकनीकी सिक्षा जो ऐसे व्यवसाई कि सिक्षाओं को इसके दायरे में लाया गया है इसका मुख्य उदेश्य है कि छात्रों को पढ़ाई के साथ साथ किसी लाइफ स्किल से सीधा जोड़ना इसका स्वागत करेंगे मतलब अगर आपने एक साल की पढ़ाई की है तो सर्डिफिकेट दो साल की है तो दिपलोमा तीन साल या चार साल के बाल डिग्री दी जाएगी यूपी हमारा बहुत सिक्षा के प्रति जागरूग प्रदेश है और चुकि संख्या हमारी बहुत जादा है और आवसकता है हमारे पास साथन साथन जितने होने चाहिए तो उसमें उतने नहीं है तो इसमें हम बहतर नीती को अपना के एक नीतिगत जो निरने है उससे उत्तर प्रदेश को सबसे ज़्यादा लाग होगा सरकार ने तै किया है कि अब सकल घरेलू उत्पाद यानि जीडिपी का कुल 6 फीजदी शिक्षा पर खर्च होगा फिलहाल भारत की जीडिपी का 4.4 प्रतीशत हिस्सा शिक्षा पर खर्च होता है आयोग ने सिक्षकों के प्रसीक्षन पर खास जोर दिया है जाहिर है कि एक अच्छा टीचर ही एक बहतर स्टूडन तयार करता है इसलिए व्यापक सुधार के लिए शिक्षक प्रसीक्षन और सभी शिक्षक कारेक्रमों को विश्विद्यालेओं और कॉलेजों के स्तर पर शामिल करने की सिफारिश की गई है सरकार अब न्यू नैशनल करिकुलम फ्रेमवर्क तयार करेगी इसमें ECE, स्कूल, टीचर और एडल्ट एडुकेशन को जोड़ा जाएगा बोर्ड एक्जाम को भाग में बाटा जोएगा अब दो बोर्ड परीक्षाओं को तनाव को कम करने के लिए बोर्ड तीन बार भी परीक्षा करा सकता है इसके अलावा अब बच्चों के रिपोर्ट कार्ड में लाइफ स्किल्स को जोड़ा जाएगा जैसे कि आपने अगर स्कूल में कुछ रोजगार परक सीखा है तो इसे आपका रिपोर्ट कार्ड में जगा मिलेगी जिससे बच्चों में लाइफ स्किल्स का भी विकास हो सकेगा अभी तक रिपोर्ट कार्ड में ऐसा कोई प्रावधान नहीं था जिससे बच्चे के लिए शिक्षा सुनिश्चित की जाए इसके लिए एन्रोल्मेंट को सो अफ़ीजी तक लाने का लक्ष है इसके अलावा स्कूली शिक्षा के निकलने के बाद हर बच्चे के पास लाइफ स्किल भी होगी जिससे वो जिस शेत्र में काम करना चाहेगा वो असानी से कर सकेगा नई राष्ट्रिय सुक्षा नीती 2020 में राष्ट्रिय परीक्षा एजिंसी द्वारा उच्छ सिक्षा संस्थानों में परवेश के लिए common entrance exam का औफर दिया जाएगा देशभर के विश्विद्यालयोंग में परवेश के लिए प्रवेश परीक्षा आयोजित करने के लिए additional charge दिया जाएगा जिसमें वो higher education के लिए आम यानी common entrance परीक्षा का आयोजिन कर सकता है रिसर्च में जाने वालों के लिए नई शिक्षानीती में नई विवास्ता की गई है उनके लिए चार साल में डिग्री प्रोग्राम का विकल्प दिया जाएगा यानि तीन साल डिग्री के साथ एक साल एमे करके एमफिल की जरूरत नहीं होगी उसके बाद सीधे पी एचडी में जा सकते हैं इसका मतलब यह हुआ कि सरकार ने नई शिक्षानीती में अब एमफिल को पूरी तरह खत्म करने की बात कही है Multiple Disciplinary Education में अब आप किसी एक स्ट्रीम के अलावा दूसा सब्जेक्ट भी ले सकते हैं यानि अगर आप Engineering कर रहे हैं और आपको Music का भी शौक है तो आप उस विशे को भी साथ में पढ़ सकते हैं अब स्ट्रीम के अनुसार सब्जेक्ट लेने पर जोर नहीं होगा पहले जैसे स्ट्रीम के अनुसार सब्जेक्ट का चुनाव करना होता था अब उसने भी बदलाव आएगा कुल मिलाकर नई शिक्षानीती से सिक्षा में सुधार होगा लेकिन सवाल है कि बिना हालात सुधारे नीती बनाने से शिक्षा नीती में सुधार होगा सरकारी स्कूलों की सेहत में सुधार किये बिना नई शिक्षा नीती काम्याब होगी Bureau Report, APM जी यहां तो सरकार ने 34 साल बाद नई शिक्षा नीती की कोशना की है और नई शिक्षानीती सिभाविशे में स्कूल बैग का बूझ कम होगा और क्या कुछ इसके बेनिफिट्स हो सकते हैं क्या कुछ इसके फाइदे हो सकते हैं आज इस पर तफसील से चर्चा करेंगे हमारे साथ खास महमान मौझूद है और इससे किस तरह से देखा जाए सबसे पहले तो ये जो नईए शिक्षानीती ए इससे कितना फार्दा कितना नुकसान होगा और इसे किस طरह से देखा जाए सबसे पहले तो यह जो new education policy है वो देर से आई है, यह तो after three decades आई है और इसके absence में जो education policy और education infrastructure है वो सफर करता रहा है तो इसके plus minus हैं कुछ जो teaching communities हैं उनके reservations भी हैं इसको लेकर के but एक दो चीजें हैं जिसके बारे में teaching community को भी कोई reservation नहीं है और वो welcome है और हमारी डूटा भी उसका welcome करती है वो है कि इसमें सिक्षा को expand किया गया है जैसे पहले हम बात करते थे universal education from age 6 to 14, now it is from age 3 to 18 so that's a big expansion of course उसके लिए जो infrastructure है उसको उसी हिसाब से बढ़ाना पड़ेगा और इसमें कहा गया है कि वो धीरे-धीरे करें गई और उसकी बवस्ता की गई है the second thing एक transparency आएगी इसमें और एक जो teaching teachers है और जो school administration college university administration है वो accountable होएगा यह जो दोना चीजें है इसमें teachers के कुछ reservations है जाहिर है teaching community इतने साल से 3 decades से और उससे पहले से भी बहुत जादा transparency teaching में नहीं है अभी कुछ universities में student feedback शुरू हुआ है student कहेंगे कि उनको कैसा लगा teachers का पढ़ाना पर वो अभी शुरू हुआ है कुछ-कुछ जगा शुरू हुआ है उसको लेकर के भी teaching community में reservations है कि students किस तरह से हमें आखेंगे etc और जो accountability का portion है उसमें भी teachers को काफी reservations है किस तरह की accountability कौन हमें accountable करेगा और उसके method क्या होगे methodology क्या होगा इन चीजों को लेकर थोड़ी सी भहस है बट जो जिस expansion का इतना जादा जरूरी था मैं higher education के बारे में विशेस तरह पर कहूंगा अभी जो enrollment है वो सरफ one-fourth है ना किसी भी worthwhile society में वो कम सकम 50% होना चाहिए पोस्ट school education में कम सकम आधे लोग तो जाएं अभी एक चौथाई है अभी हमने एक ambitious plan किया है कि अगले 10 साल में उसको 50% तक हम ले जाएंगे और अगले 2-3 साल में क्योंकि पहली चीज है कि एक जनतांतिक जीश में कोई parliamentary committee में discussion नहीं हुई है Parliament मिली नहीं चंद लोगों को बैठाके ये तैकरती गई और इसका कई इसके मुद्वे हैं जो बहुत ही मुश्किल है एक है कि बस्तन में या तो मातर भाशा हो या होम लाइंगविज ये होम लाइंगविज क्या चीज है या रीजिनल लाइंगविज हो उसमें शिक्षा होगी इसका मतलब है कि आपके को इस्टैंडर नहीं होगा कन्स्यूजन होगा दूसरी चीज है कि ये एक युनिटरी सिस्टम है वन विंडो बिकॉज एडूकेशन इस गोई तो बिकॉम सम्थिंग बहुत प्राइवट और कमर्शलाइब और इसमें बड़ा खतरनाक है क्योंकि ये जो आम आदमी है जो कि युनिवर्स्टी तक नही कि यहां है कुछ सब्सक्रान ब्राइब ना variance दए गया यहां पर कुछ होंगे जो तरहँ होंगे जो राजम जडूरos होंगे और कुछ होंगे जोपड़ लिखे होंगे यह एसिंगे कंप नी ने 1813 में पाक दिया हुए था चुए इस एंग्या कंपनी लिए 1813 में इत अर व पर उसके इलावा इस बहुत सीरियस कीज है आज हमारी उनिवर्सिटी ग्रांट कमिशन इंडिपेंदेंदेंड दबजिट निए इंडिपेंदेंडन फ़ेजिए हैं तो सारी एडिकेशन बित्री का माल हो जाएगा जो खरीच सकता है खरीद लेगा और जो नहीं खरीच सकता वो अंपड रहेगा वो पत्थर तोड़ेगा वो घर बनाएगा और वो असल में किसी ना किसी तरह सेकिंड क्लास सिटिजन हो जाएगा और इसमें कोई अकाउंटबिलिटी नहीं है यह कहरे हैं पत्चिस पिसदी लोग हायर एडिकेश्ट में आगे जाएगे उस रास्ता ह तो मेरा ही कहना है जिए पिछले दरवाजे से विदेशी कंपनियों को बुलाके और हर तरह के बचकार शिक्षा पैदा करना चाहते हैं और इसमें एसमें हर तरह की चीज़ होगी अमीरों को खरीद में पर शिक्षा मिल जाएगी जड़ीबों को अशिक्षित रखा हाँ पर अशोग जी से ले लेते हैं अशोग जी आपने सुना अभी सुनी चोपड़ा जी को उनका कहना है कि अमीरों को तो शिक्षा मिल जाएगी लेकिन गरीब इससे वंचित रहेगा और पिछले दरवाजे से कही ना कहीं विदेशी कंपनियों को फायदा पहुंचाने क कि कोशिश कितना इत्तफाक रखते हैं आप इनकी बात उसे अब चोपड़ा जी मुनाई सव पचास से लेकर के और 14 तक शिक्षा को नियंत्रित करते रहे हैं और शिक्षा पर बामपंथ का कबजा था तो इसलिए आप यह कबजा हटाया गया तो दुख होना सभाविक है ए संग का समसेवक हो मात्र और संग के जानकार आप कह सकती है मुझे नेता प्रयोग न करिए नेता कोई नहीं होता तो पहली बात तो यह थी चोपड़ा साब का विरोध था कि उसको ठीक से चर्चा नहीं की गई तो मैं बता दूं कि पंचायत से लेके सांसदों तक और सायत से चोपड़ा साप सुन ले बात को मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा था मैं तो सिर्फ आपके बातों का उत्तर दे रहा हूं आप सुन लीजिए ना और मंद्री मंडल का जो निर्ण है अरे बाई जरा सुनिये भाई सुनिये थी चंता पस यही पांपंथियों के हा संसदों तक चर्चा हुई है चार लाख लोगों ने सुझाव दिया है सभी राजियों से चर्चा हुई है तब मंत्री मंडल से पास हुआ है और मंत्री मंडल के बाद इसको जब सेशन चलेगा तो रखा भी जाएगा क्योंकि बिना संसत के पास किये कोई चीजिए लागू सब तक पहुचना दूसरा है एक्विटी यानि भागिदारी तीसरा है क्वालिटी यानि गुणवत्ता चौथा है एफोर्डिबिल्टी यानि सब को कि फायती दर पर शिक्षा मिले और पाँचवाही अस्तमब है एकाउंटिबिल्टी जिसकी बात करने एकाउंटिबिल्टी होगी नहीं जवाब देहित की जाएगी कि आपके क्लास में कितने बच्चे हैं कैसे पास हुए तो ये मैंने कहा ये सबी से चर्चा की गई है अइक बात है कि एक भारत स्रेश्ट भारत की कलपना को ले करके इसी भावना से और अधिक्तम फीस भी तै कर दी गई, यह कोई शोशन नहीं हो सकता गरीबों का, गरीबों और दो करोण बच्चों को पुना जोड़ा जाएगा, यह सारी बाते, accountability, responsibility, equality, access, यह सारा स्तंबा इस सिख्छा नीती का, हाँ, दुख उनको जरूर हो रहा है, वो आलोचना जरूर क कर सकते हैं, जो कि हमको गहन अंधकार में केवल रो मिला था पर, और इफान हवीब का इतिहास पढ़ा करके, इस देश को कोई संस्कृति का देश न बता करके, जो इन लोगों ने सिख्छा को दीमक की तरह चाट लिया है, उस सिकन्ये से मुक्त किया गया है, और उच्चे स सिक्छा, सबके लिए सुलब सिक्छा देने का प्रयास किया गया है, जिनको आप कह रहे हैं, जागते कुछ नहीं है, आपके कधों ने हिस्की लिखी हुई है, वो पढ़ा हुई है, देखे, ऐसा है चोपड़ा साब, मुझे आप से पढ़ना नहीं है, और शिक्छा के छेत में जनता की राय ले करके, अब आप से राय नहीं ली जाएगी, आप लोगों ने बहुत देश चला लिया, साथ वर्सों तक आपने कांग्रेस को भी दीमक की तरह चाट लिया, और देश को भी दीमक की तरह चाटा, तो यह समात हो गया आप बात, अब आपको गंभीरता से सुनना पड़ेगा कि शिक्षा नीती बदली जो गई है, वह इस दिर्स्ची से बदली गई है कि आम व्यक्ति वह ज्याना आरजन कर सके, नकी एक रोबोट बन जाए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, सुने जी से सवाल रहे है, सुने जी, चौप्रा साथ, सवाल ये है, कि अभी आपने कहा कि किसी से राए मश्वरा न की गई, अब है आश्यूक जी क्या रहे है, कि लोगों से भी आमने पूछा, लोगों से आमने जाना, सुने लेजी, सब लेजिए, सवाल में लेजे, सुने जी एक प्रांथिय सबजिक्ट भी है, तो प्रांतिया असेंब्री से कहां पूचा गया है जे अरे बाई आप आप ये बताईए कि राज्य सभी राज्य अपना पाठकरम तयार करेंगे राज्य इस्कूल इस्टेंडर्ट एथारटी का गठन किया गया है ये दोनों बाते सिद्ध करती हैं कि यहां राज्य सूची में भी रहेगा केंदरी सूची में फिराएगार दोनों दोनों विश्य पर इस पर चर्चा हो एक चीज मुझे यह पूछने है क्योंकि आरेस्ट तब लगातार यह कहा जा रहा था जिए कि छटी के बाद हिंदी को अनिवारे किया जाए लेकिन अब ऐसा तो नहीं किया गया छटी के बाद हिंदी को अनिवारे कैसे डीखते हैं नहीं किया गया शॉष्म ने अपने एक अखिल भारति परतुनदी इस थी उसमें जो जो सुझाव दिया था उसी को माना गया है सुझाव यह दिया गया था कि पांच वर्स तक के बच्चों को उनकी मातर भाषा में शुक्छा चाहिए उसी से उसका iq develop होता है तो अंग्री जी के अनिवारता समाथ कि गई है हिंदी तो आपने आप सुता प्रतिस्थित है वहां अपने यूपी उगिता के कारण से प्रतिस्थित है और वहां राज-भाषा के रूपे प्रस्थापी थायर सम्हिधार में प्रस्थापी तो उसको regional language में दिया जाएगा, home language में दिया जाएगा, परन तो सीने कहा गया है कि मात्र भाशा में, जो जिस बालक की मात्र भाशा होनी, उसमें भास इचालेगा, लेकिन सवाल ये भी है शोग जी, कि विदेशी university campus खोलने पर एतराज जताया था, तो अब यहाँ पर विदे विदेशों में पढ़ने जाते हैं, साड़े 6 लाग से 7 लाग तक बच्चे विदेशों में जाते हैं, बड़ी higher fees देते हैं, तो विदेशी मिशुद्यालें को यहाँ campus खोलने के अनमती इसलिए दी गई है, कि वहाँ यहाँ जब अपना campus खोलेंगे, तो विदेश नहीं ज कहना चाहते हैं, आरसस ने कहा था कि ऐसा नहीं जोनाशे की विदेशी, युनिवर्सिटी इसलिए उनको आमंतृत किया गया है, मगर उनकी फीस निरधारित किर दी गई है, कि वह एक maximum फीस यतना ही ले सकते हैं, हमारी JNU की शिक्षा विदेशी स्टैंडर्ड की है, यह कोई नहीं चीज नहीं आप बता रहे, बताएए आपने JNU का क्या प्राप्त करेंगे, तो हमारे ड्रालर बचेंगे ना, चीक है, आप ड्रालर बचा रहे हैं और बच्चों को अंपड बना रहे हैं, चीक है, क्या कुछ खास है अपने अंपड बनाया है, आप बाद बनाया है, अशुप जी चोपड़ा जी हमारे पस दिल्ली विष्वित याले की प्रोफेसर भी है, इन से भी पूछ लेते हैं, जान लेते हैं कि क्या कुछ खास है किस तरह से अध्यापा का और जो प्रोफेसर है वो देख रहे हैं शिक्षानिती को इसके कितने ज़रूरत भारत में थी ये भी हम जान लेते हैं सबसे पहले तो इसमें एक दो चीजें हैं जिस पर बहुत बहस नहीं होगी और इसलिए वो कहीं छूट न जाये शिक्षा की का फॉर्मल शुरुवात तीन साल से अब हो रही है पहले हम छे साल की बात करते थे पांच साल की बात करते थे मतलब for the first time pre-school education pre-primary education is now a formal part of the education structure तीन साल से आप play school कह लीजे pre-school कह लीजे वो शुरू हैगा वो बहुत जरूरी है आपको याद होगा US में तो Obama के second term में वो election issue था कि universal pre-school मिले सब को मिले जैसे हम school की बात करते हैं वैसे pre-school की in fact इसमें कहा गया है कि from zero to three years हम parents को advice करेंगे कि वो उसके intellectual development के लिए cognitive development क्या करें तो यह सबसे पहले हुआ है उसके बाद में जो एक flexibility आई है class 12 के नीचे तक मतलब class 5 से लेकर class 12 के बीच में जो एक तरह से discipline sub silos बन गए थे science, maths का साथ science, biology का साथ science, economics तो उसमें एक flexibility आया है तो जो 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 आप choose करेंगे अपने subjects उसमें आपके पास ज्यादा choice है क्योंकि students तो stakeholder है बहुत बड़ा stakeholder है पूरे education system का तो यह उसमें एक choice है, later on when you go to college, college में जब आप जाते हैं तो वहाँ भी एक तरह की transparency आई है जिससे students फायदा उठा करके जैसे किसी ने 2 साल किया है उसके बाद उसका break हो गया तो अभी तो वह system से बाहर हो जाता था, अभी आप अपने credits को save कर सकते हैं और जब कभी आप वापस education system में आएंगे तो वह credit इस्तमाल होगे, तो यह चीज़े है, interdisciplinarity आई है, जब आप विशेयों को choose करने में जो आ nature रहा है उसका, so आपने masters किया, उसका बाद में PhD के लिए एक preparatory framework हुआ करता था, अभी कहीं एक साल है, कहीं डेड़ साल है, कहीं दो साल है, उसको save किया गया है, और जो आपका graduation है, जो आपका graduation है, जो आपने किसी service में जाना है, तब तो आप तीन साल के बाद दिग्री ले करके निकल सकते हैं, बट अगर जो research oriented graduate जो होगा, उसका graduation थोड़ा और substantial हो गया है, जिसके बाद आप एक nominal MA करेंगे एक साल का, और उसके बाद सीधे PhD में जाएंगे, चीक है, जो अपर साफिर रेक्शन ले ले लेते हैं, मैं सरफ एक बात और कहींगे, JNU जैसे जो institutions हैं, वो रहेंगे, हम इससे परिशान नहों और हमारी डूटा भी इससे परिशान नहों कि उनको touch किया जाएगा या उनमें interfere किया जाएगा, मैं JNU से पढ़ा हूँ, MA, MPH, PhD मैंने किया है वहां से, वो रहेंगे, in fact उनका जो अभी fund crunch आ रहा है, उसमें शायद उनको और सहूलत हो, so JNU will stay there, उसमें कोई परिवर्तन होने वाला नहीं है, उसको और strengthen किया जाएगा, expand किया सकता है, चोपरा साब सवाल इस बात को लेकर है, आपने सुना अभी अपरिशेशी को इनका कहना है, कि यह जो परिवर्तन है, कि यह जो परिवर्तन है, इंक्लूड करेंगे, इंक कि यह जो सब आम बत्यों को नहीं मिलेगी, वो लोग सिर्फ तरखान और राजमस्दूर बनके रह जाएंगे, अंपर लोग अंद विश्वास और अंपरताने फटे रहेंगे, और अमीर लोग खरीच के आगे बन जाएंगे, जी, बड़तने, 75% जो आपका पोस्ट स्कूल ग्राजूएट है, जो स्कूल का ग्राजूएट है, क्लास 12 के बाद, वो तो वैसे भी बाहर है अभी, 75% वो तो पता नहीं, वो कार्पेंट्री में जा रहा है, या ब्लैक्समिथी में जा रहा है, ये सब अच्छे काम है मैं इसको वो नहीं कह रहा है, तो और मामा मेरा स्मॉल पॉइंट सिर्फ यह है कि 75% लोग तो ऐसे भी हायर इडिकेशन के फ्रेइवक के बाहर हैं वो पता नहीं क्या कर रहे हैं तो उनके लिए अगर क्लास 8, 9, 10 से ही उनको ऐसे भी अगर कापिंटरी में जाना है तो उसका अगर उनको कुछ ट्रेनिंग मिल जात लंबा वक्त लगा है कि क्या आपको भी लगता है कि बदलाव होने चाहिए थे भरही वह आपके आपके विचार से होते हैं लेकिन किस्ध बदलाव होने चाहिए थे East India Company ने इस एफशोग ते लूप दे लिए था विसकी कोई जानकारी या इनको है नहीं पाताएंगी में भी नहीं यह जानना चाता हुआ हूँ लॉट वाकोले भी अफशोग थाफशोग था श्थेफिस की बात कर रहे है ने वो तो बहुत जरूरी बात हो सकते हो पर बहुत पुरानी बात है डिली उनिवरस्टी को आप लें 60s 70s में एक flood of institutions आया था जब सारे colleges बने नए colleges जो बने धेर सारे college बने 60s में उसका बाद में 60s से अभी 2020 में हम है it's 60 years क्या expansion हुआ है डिली उनिवरस्टी का डिली उनिवरस्टी केटर नहीं कर पा रही है कितने लाख students जो class 12 डिली से कर रहे हैं उनको या तो technical चीजों में जाना पड़ता है या पढ़ाई को छोड़ी देना पड़ता है दूसरे stateों में जाना पड़ता है वहां भी बहुत रश है तो वो तो एकदम system के बाहर है अगर सबसे पहले सबसे अभी यह सब hope है यह तो एक policy आया है अभी कैसे implement होगा सवाल इस बात को लेकर है कि नई policy आने से क्या होगा क्या यह जो structure है जो बुनियादी धांचा है क्या उसमें बदलाब की जरुरत नहीं है सबसे क्या यह policy आने से क्या इसको implement ठीक से किया जाएगा और implement किया जाएगा तो कैसे किया जाएगा इस पे भी आज हम तफसिल से चर्चा करेंगे अगर हम क школLife किअगा जiosa दरसल नई शिक्षानेती जो लागू की गई कि आ जाए अज हम उसee कि बात करा है सवाल इस बात को ले कर है कि उसे कैसे लागू किया जाएगा कहा कहां प्र खामि सरकार के पास उसके लिए भी कोई रोड मैप है क्या खास में माल लगतार हमारे साथ जुड़े हुए हैं सवार इस बात को लेकर है आशो कुमार सिना जी कि इस शिक्षा नीती को कैसे लागू किया जाएगा सर क्योंकि अभी अगर हम हालात देखे तो कई राज्यों में कई र नौता दे सकते हैं इस हालात में बच्चे वहाँ पर पढ़कर अपने भविश्य को आगे बढ़ाने या फिर अपना विकास और अपने देश का विकास करने के जो सपनी हैं वो बुनते हैं लेकिन ऐसे में सवाल इस बात को लेकर है कि आप नई शिक्षा नीती तो ले आते हैं लेकिन बुनियादी स्विधाएं उनको कब कैसे मुहया होगी सर इस बारे में कौन सोचेगा सर कि अशोग जी कि अशोग जी आवाज मिल पार रहे हैं आपको चले डॉक्तर प्रजिश यही सवाल मेरा आप से है यह जो आप कह रही थी काफी डूबल है मैं आपको अधारन देता हूं और यह भी शिक्षा नीती में जो अनॉंस्मेंट हुआ था कल ही हुआ था उसमें मंत्री जी ने कहा भी जैसे हमारे हैं एक इंस्टूशन है आंगन आंगनवारी में जगह है अब यह इस शिक्षानीते के बाद जो गवर्मेंट का आटिटूड है वो यह है कि जो डपार्टमेंट अभी तक मिनिस्ट्री अफ हेल्थ, फैमिली वेलफेर, चाइल्ड डवलप्मेंट में था उसको भी हम स्ट्रीम लाइन करके इसमें आंगनवारी का या और भी चीजें और भी तरह से जो क्रेश या इस तरह का उसको इस्तमाल करके इसलिए पूरा एकदम नए सिरे से शायद ना बनाना पड़े बाकी चीजें जो है 16-14 तक तो हम युनिवेसल स्कूलिंग में दिया ही हुआ था अभी हम उसको 18 तक एक्सपैंड कर रहे हैं तो यह कंपरिटिव एक्सपैंशन की जरूरत है एकदम पूरे स्ट्रक्चर को बिल्ट करने की जरूरत नहीं है हर लेवल पे अभी हायर एडिक चीजों को बदलने से नहीं होगा इंफ्रस्ट्रक्चर तो दें एकांटबिलिटी किस चीज का जब इतने ज्यादा लेक्चरार हैं कि स्टाफ रूम में जगह नहीं है तो पहले स्टाफ रूम को थोड़ा एक्सपैंड कीजिए अशोग जी सवाल इस बात को लेकर है क्वा कांटबिलिटी की बात करते हैं तमाम बाते आपने के लेकिन सवाल इस बात को लेकर है कि क्वालिटी की जहां बात होती है सर ऐसे बहुत से राज़े हैं बहुत से स्कूल हैं बहुत सी जगे हैं जहां पर बच्चों को बुनियादी स्विध हाई नहीं मिल पा रही है ऐसे इसी इमारतों में बच्चे स्कूल में पढ़ने के लिए परिशान है या फिर उन्हें जाना पढ़ता है मजबूर है जहां पर वो खादसे को किसी भी वक्त इमारत न्योता दे सकती है ऐसे कंडिशन में आप एक नई शिक्षा नीती की बात करते हैं कैसे लागू होगा सर यह देखे निर्णे लेना नीती बनाना यह बेवस्थापिका का कार्य है कार्यपालिका उसको कार्यानवित करती है तो कार्यपालिका को यह उतरदाई तो दिया जाएगा कि पहली बात तो कि यह बड़ी सोचिनी इस्थिती है कि इतने बड़े बड़े शिक्षा विद हुए र सरकार इसकी विवस्था करेगी जब नीती बनाई है तो उसके अंसार कारिपालिका को निर्देश भी होंगे और धन भी होगा बजट भी उपलब्द होंगे और मैं बतादू आपसे राश्टी समसिवक संगर स्वयम एक लाग से उपर एकल विद्याले चलाता है जहां पर एकल विद्याले एक लाग से उपर चल रहा है इस देश में हम शिक्षा के चेत्र में विद्या भारती यासा बहुत बना संगठन बनाकर रखे हुए हैं तो शिक्षा यह सबकों मिले इसकी जिम्मधारी सासन के साथ सा समाज की भी होती है कि वह सहयोग करें तो आज़ाद हुए तकरीबं साथ से पैंसट साल का वक्त हो गया तर ऐसी स्तिती में आज भी जब बारिश आती है तो बारिश के बाद जो स्कूल है वो तालाप में तबदील हो जाता है वहाँ पे बच्चों की जो बैग है वो तैरने लग जाते हैं स्कूल में जाने के वक्त उन्हें दो-दो इंच, तीन-तीन इंच पानी से होकर गुजरना पड़ता है सर ये कंडिशन अगर स्कूल की इस वक्त बनी होई गया है आजाद भारत में जब आजाद हुए इतना वक्त हो गया तब क्या नहीं लगता कि नई शिक्षानीती एक उम्मीद जगाती है इस तरकार काम ही है हर रोज एक नहीं मीती निकालो और फिर अग्रेशा रामंदिर पे हो रही है क्या नहीं रगता कि इन दोनों को एक साथ जोड़ना बेमानी है कर शिक्षया निटी नागू है कि आप शुक्षा निटी को आप आप अध्य अग्या से बिलगता है क्या भाध्य भन्या करना रहता आप को कुछ उल्म नहीं है कि इन रामकाव पहना को है नहीं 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 जो पर शुक्षा नीति को आप अभी तक तो सर अभी तक तो सर अम हालाद जटके तस देख रहे हैं सर प्रिटा दो बार वो लोग विश्वास लाएंगे लोगों में क्या विश्वास हो सकता है जिसके कैसे होगा तो मेरा ही कहना है ये शुक्षानी की आपने शुरू किया है कुछ ही कैस करो लेकिन इसकी सही है और एड़ेशन कमिशन्स में होगी और आपको सोचना पड़ेगा कि यूजी की जैसा लचन आपको बनाना पड़ेगा शिक्षा में पैसा डालने के लिए जी पैसे की बात आई है तो यहां मैं एक बाद फिर से अपने जर्शकों को बता दूं क्योंकि अब सकल घरेलू उत्पाद यानिकी जीडीपी का कुल 6 फीस दी अब शिक्षा पर खर्च होगा इसे पहले भारत की जीडीपी का 4.4 तीम फीस दी हिस्सा शिक्षा पर खर्च होता था लेकिन एक सवाल अशोक जी आपसे है क्योंकि 4.4 तीम फीस दी भी अगर हमको जीडीपी का देखें तो यह सर्क कम नहीं होता लेकिन पारदर्शिता की आज बात की जा रहे है यह नई शिक्षा निती के साथ ही कि ट्रांस्पिरेंसी होगी क्या माना जाए कि अब क क्यूंकि बजट भी बढ़ा दिया गया है तो क्या हालात में सुधार होगा क्या देखें इस वर्ष जो सिख्षा का बजट है वो 99,300 करोड रुपए खर्च हो रहे हैं जो गत वर्ष के सापेच इस समय 4500 करोड अधिक रुपए खर्च किये गए है अशोक जी यह आंक्रे लेकिन लोगों के पास क्या पहुंचते हैं बच्चों के पास क्या पहुंचते हैं हम तो उसकी बात कर रहे हैं सर आज जो तस्वीरे निकलके अलग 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 जाच्चों के गाहों की निकलके सामें आ रही है वह हैरान और परिशान करती है कि इस जगे पर अगर हमारे न स्टक्चर उनका भवन उनका उनके और टीचर की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए जो इस नई शिक्षा नीत में बात कही गई है बड़ी इंपॉर्टेंट है कि टीचर गुणवत्ता युक्त हो और विद्याले हर जगा उपलब्द हो जब राइट वेजूकेशन हो गया तो उसके आधार पर हर एक किलोमेटर के अंदर कहीं कोई विद्याले होना चाहिए तो विद्याले हैं अब सरकारी बच्चे कम जाते हैं जब हम उसके जोपड़ा साब को पहले धीमा करें आवाज जोपड़ा साब कहीं बहुत बहुत कम्जोर रस्थान पर दर्द हो रहा है त देश की आवशक्ता को देखते हैं केवल रोबोट न बन करके ज्ञानवान युवक तयार हो और अपने अनुसार वह विशा बदल सकें इसलिए डिजिटल स्थर पर एकडमिक बैंक का क्रेडिट बनाया गया है बीच पढ़ते पढ़ते वह अपने विशा का बदलाव कर सकता है हार एजुकेशन कमिशन बनाया गया है राज्यों से कहा गया है कि वह सभी अपना पाठकरम तयार करें राज इसकूल स्टेंडर्ड अथारटी का कठन इसलिए कि हर जगा विद्याले हो तो इसलिए समग्र विकास सोच करके किया गया है चीक है सुनित चौपड़ा जी कुछ कहना चाहरे है आप अपनी बात रखिए सर अब चौपड़ा साब अपनी बात रखिए अब क्या कह रहे हैं आप सवाल इस बात को लेकर है जिस बात की जिस बात का जिकरा शोगची कर रहे हैं कि तमाम चीजों के मद्दे नजर ही ये फैसला लिया गया है अगर एक नीती को बनाया गया है तो कोई हवा में नीती नहीं बना दी जाती उसके लिए पहले कहीं न कहीं रिसर्च किया जाता है प्लैनिंग की जाती है उसके बाद ही किसी नीती को बनाया जाता है और उन्हें कहा है कि अभी आने वाले सत्र में उसको पास भी करा लिया तमाम तरह के आरूपक व्यावजूद इसको इस बात से कितना इतिफाक रखते हैं नहीं मैं तो होप करूँगा और जितने stakeholders है education में चाहे वो students हो या teachers हो हम लोग होप करेंगे कि जो अशोक साहब कह रहे हैं वो सही हो पर 4% जो है हमारे population में जो इतना young population है school going college going university going population है उसके लिए 4% बहुत कम है in fact 6% भी कम है पर चलो कुछ तो बढ़ा मतलब 6% substantial increase है 50% increase है तो 6% जल्दी किया जाए और यह इससे मैं बिल्कुल agree नहीं करता हूँ कि हमारे इहां शिप्छा का जो infrastructure है वो कहीं भी उतना है जितना होना चाहिए schools colleges बहुत कम है हम नई शिप्छा नीती का स्वागत करते हैं कुछ नया हो रहा है इसमें अच्छी चीजे हैं पर जहां तक infrastructure की बात है resources की बात है यह कैसे implement होगा इसमें बस हम उम्मीद कर सकते हैं भगवान जी से कि जो अशोक साथ कह रहे हैं वो सही हो sir I agree with you here resources wise we are in a very bad shape और हमारे पास बिलकुल colleges नहीं है universities नहीं है जो colleges है उनमें staff rooms नहीं है labs नहीं है libraries चोटे पढ़ रहे हैं तो हमें यह तो बहुत dicey area है पता नहीं कैसे resources mobilize होगा और 6% भी कम पढ़ेगा हमारे हां 8% होना चाहिए और तब कहीं जागता पढ़ेगा चोपड़ा साब यह चीज़े आप मुझे बताई है ठीक है चोपड़ा साब जो हालात और जो स्थितियां है बच्चों के ऊपर कहीं न कहीं पढ़ाई का बोज इसकदर हावी हो जाता है कि अकसत कैसे हमने देखे हैं कि बच्चे गलत कदम उठाने को मजबूर हो जाते हैं जो वो चाहते हैं उसमें वो डिपली आप नॉलिच ले पाएंगे तो यह कहीं न कहीं आपको नहीं लगता कि बच्चों के लिए बनिफिशल होगा मेरी अपनी शिक्षा एक हद्तक इंग्लंड में हुई थी ठीक है वहाँ हमें चोश मिली थी लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि आपको मौका नहीं मिलेगा इसका अगर माबाप के पास पैसा है आपको विजूश में बेच के पढ़ाने का तो आप पढ़ जाएंगे यहां पर आप पसल कातने लायक ही रह जाएंगे हल चलाने लायक रह जाएंगे राज मजदूर बन जाएंगे तरखान बन जाएंगे उस से ज़्यादा यह शिक्षा कुछ नहीं देगी क्योंके इन्हों ने उसका आधार ही नहीं बनाया है अशोक जी ये भी एक कईना कई चिंता है चोपडा साहब की कि बच्चों को अगर चोपडा साहब विदेश पढ़के आये हैं या यही भारत वर्ष के ही किसी स्कूल विद्याले कॉले से पढ़े हैं मैं यहीं काशिंदू शुद्याले में पढ़ा हूँ भारत के ही और मैं PCS Services में रिटायर हुआ महां से मुझे तो कोई परिशानी नहीं हुई अगर ब्यक्ति को बालक को उसकी मातरी भार्षा और चोपड़ा साहब को जो सब्सक्राइबरों देश हो में लेंदेश जिस घर मे बच्चा घर में बात करता है उसी भाषा में उसको पढ़ाई दिया जाएगा यहां जो कहा गया है तो अक्टुम्रा साथ मजदूर निकले हैं कहीं बाहत से ऐसा को या करके को चमतकार कर दिया हो भारत मर्ष की जो हाईर एजूकेशन है वहां शिक्षा इसलिए गुणवक्टा पूरुन है कि उसके लिए ब्यापक रूस से तयारी की गई एक साल में साणे चार हजार करोड रुपए शिक्षा बजट में बढ़ा देना यह एक अपने आपने उपलगधी कही जाएगी भई और आगे आने वाले दिनों में या ज कोपड़ा साब यह भी कहना चाहरे है कि बच्चों को आप आफ्टर सिक्स या फे एट के बाद अगर वोकेशनल चीजे आप पढ़ाने लगेंगे ऐसे सब्जेक्स पढ़ाने लगेंगे जिससे कि उन्हें आगे जाके दिक्कते ना हो कि उन्हें नौकरी मिल जाए आफ्ट नौलेज लेनी जरूरी होती है और क्या कुछ आपको ग्रहन करना चाहिए यह तमाम चीजें ऐसी हैं जिसका जिक्र भी चोपड़ा साब कर रहे थे क्या नहीं लगता कि आप वोकेशनल कोर्सिस के जरिया आप उनको ग्यान तो दे रहें लेकिन वो ग्यान जो कि बहुत में तपोर है उससे कही ना कही वो पिछड जाएंगे अशोग जी जो संस्कृत के साथ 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 एक चोटी सी चीज कहना चाहता है हमारे देश में एक राष्ट्रपती रहे जिनों ने कहाँ कि हमने पहले इतना जादा सीखा मेगिसन आजमी के सिर पे आजमी के भड पे हाथी क अब लोग इस तरह का विश्वास करेंजे यह कहां कि शिक्षा है चेक में अशोग जिसे रेक्शन ले लेता है अशोग जिसे प्रेश के प्रेजिदेंट ने कहा है कि आजमी के धर पे लेकिता प्रास्टिक साजिरी हुई बारत के राश्रिपती डाक्टर रजन प्रशाद भी रहे हैं डाक्टर अब्दुलकलाम भी रहे हैं और दोनों यहीं के विश्विद्यारे से शिक्षा प्राप्त करके अरो मैं चोप्रा साहब जड़ा सुनने की वी आदट डालिए ठोड़ा सुनिए बहुत 60 वर्षों त कि इन वर्ष से तक प्री ऐको प्राइमरी का रखा गया है और वाद चौटह साल क च्छा एक में जायेगा दूपांचमें साल कछा दो में जायेगा और उसके बाद उसके बाद लॉ चाहल को और इसके बाद घट Eg practitioners have such a जाएंगे तो सब के बच्चे पढ़ने जाएंगे इसको हम इसको हम इसको कन्फ्यूज करने की ज़रूरत नहीं है यह जो वोकेशनल ट्रेनिंग की बात है वो उन 75% स्टूडन्स के लिए बहुत बढ़िया रहेगा जो ऐसे भी हायर एडुकेशन में अपना जगह नहीं ढूट पाते हैं वो ऐसे भी जाकर कोई स्किल वाला काम ही करते हैं जो हाथ से ही काम करते हैं कोई तो अगर उनको लास्ट टूई एडुकेशन में कुछ स्किल सिखा दिया जाता है तो उससे इससे उनका बहुत बड़ा फाइदा होगा आप इस चीज़ को समझे याँ डाली है क्योंके नुक्तर कर देगा उनको ने प्रकारी नॉक्तर कि ब्रुकूर देने का उनके लिए योजना बनाई है नहीं बट टेगे लजेगा कोई सेख नोक्री देख है मेरे समझ में मेरे चोटे से समझ में मेरे अपने इसमें यह बहुत महतोपून चीज है और यह होना चाहिए लेकिन सवाल इस बात को लेकर है कैसे हो पाएगा क्या सिर्फ शिक्षानेती बदने से शिक्षा में सुधार हो जाएगा सरकारी स्कूलों के हालात सुधारे बिना नई शिक्षानेती लागू को पारा समझ है क्या सरकारी स्कूले नई शिक्षा के योगे हैं सवाल इस बात को लेकर भी है अब वाकाई देखने वाली बात होग झाल प्काल झाल